अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। अपने पिछले लेक्चर में हमने बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक का आगाज़ किया था जिसका नाम था रूरल डेवलपमेंट। उम्मीद है आपने उसको रिवाइज़ किया होगा और आपको आ, समझने में कोई मुश्किल पेश नहीं आई होगी। आज का हमारा जो लेक्चर है वो उसी की कंटिन्यूएशन है, उसी का तसलसल है, जिसमें आज हम उन तमाम प्रॉब्लम्स के बारे में पढ़ेंगे जो रूरल डेवलपमेंट की राह में हायल होती हैं और उनकी वजह से कोई इलाके तरक्की नहीं, रूरल जो हमारे एरियाज़ हैं वो तरक्की नहीं कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो बैरियर है, सबसे पहली जो प्रॉब्लम है वो पीपल रिलेटेड प्रॉब्लम है। पीपल रिलेटेड प्रॉब्लम क्या होती हैं? फॉर एग्ज़ाम्पल, लोगों का ट्रेडिशनल वे ऑफ थिंकिंग होता है, वो नई सोच रखते नहीं है। अगर वो नई सोच नहीं रखेंगे तो वो प्रोग्रेस कैसे करेंगे? पुअर अंडरस्टैंडिंग, पुअर अंडरस्टैंडिंग की एक वजह ये भी होता है, लैक ऑफ नॉलेज भी होता है। तो वो वो चीज़ों को, डेवलपमेंट को उतनी अच्छी तरह से समझते नहीं हैं, जिसकी वजह से वो ना, वो प्रोग्रेस की राह में, डेवलपमेंट की राह में हिंड्रेंस पैदा करते हैं। Low level of education which is a big problem, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और बहुत सी प्रॉब्लम का आगाज़ भी इसी से होता है। To low level of education to understand development efforts and new technology. बहुत सी ऐसी एग्रीकल्चर की चीज़ें आती हैं जिनको समझने के लिए आपको थोड़ी सी नॉलेज होना ज़रूरी होती है। तो अगर आपके पास एजुकेशन ही नहीं होगी तो आप उन चीज़ों को कैसे अंडरस्टैंड करेंगे? अगर आप उन चीज़ों को इस्तेमाल नहीं करेंगे तो आप प्रोग्रेस की दौड़ में कैसे शामिल होंगे? Deprive psychology and scientific orientation, lack of confidence, बहुत दफ़ा ऐसा होता है और इसका आगाज़ जो है वो लैक ऑफ एजुकेशन से होता है। अगर आपके पास प्रॉपर एजुकेशन नहीं है तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी लो हो सकता है। पुअर अवेयरनेस, अगेन अगर आपके पास कम्युनिकेशन, प्रॉपर कम्युनिकेशन नहीं है, आपके पास मालूमात सही नहीं आ रही हैं, आप प्रॉपरली एजुकेटेड नहीं हैं, तो आपकी जो अवेयरनेस है दुनिया के बारे में, टेक्नोलॉजी के बारे में, नई नई चीज़ों के बारे में, वो बहुत कम होगी। Low level of education, again वही बात आ गई कि आपकी अपनी एजुकेशन जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखती है कि अगर वहाँ के लोग, उस एरिया के लोग एजुकेटेड नहीं होंगे तो वो तरक्की की राह में, वो एरिया जो है तरक्की की राह पर नहीं चढ़ सकेगा। एग्जिस्टेंस ऑफ अनफिल्ड नीड, बाज़ औक़ात ऐसी uh, होता है कि लोगों को पता ही नहीं होता कि उनको ज़रूरत किस चीज़ की है। और पर्सनल ईगो, लोगों की अपनी ईगो भी जो है वो तरक्की की राह के में, डेवलपमेंट की राह में एक बहुत बड़ी रुकावट है। अगली जो प्रॉब्लम है वो एग्रीकल्चर रिलेटेड है। एग्रीकल्चर रिलेटेड में सबसे पहली चीज़ जो है वो lack of expected awareness, knowledge, skills and.
एटीट्यूड्स हैं, दूसरा है अनअवेलेबिलिटी ऑफ इनपुट्स, तीसरा पुअर मार्केटिंग फैसिलिटीज़ है कि अगर आप कोई चीज़ ग्रो कर रहे हैं, कोई ऐसी चीज़ ग्रो कर रहे हैं जो मार्केट में अभी नहीं है, लेकिन आप नहीं जानते कि आप इसको मार्केट कैसे, अपनी अपनी प्रोडक्ट की जो है आप मार्केटिंग कैसे करेंगे। इसकी एक एक वजह अगर हम पिछली प्रॉब्लम से लिंक करें तो लैक ऑफ एजुकेशन भी है। Insufficient extension staff and services, multi-dimensional tasks to uh, extension personnel, small size of land holdings, division of labor, unwillingness to work and stay in rural areas. बाज़ औक़ात ऐसे बहुत से लोग होते हैं जो डेवलपमेंट करना ही नहीं चाहते और वो काम करना ही नहीं चाहते, वो अपने एरियाज़ में ही रहना चाहते हैं, जो कि अगेन डेवलपमेंट की राह में एक बहुत बड़ी रुकावट है रुकावट है। Infrastructure related problems, number one, poor infrastructure facilities like water, electricity. आप देखेंगे कि रूरल एरियाज़ में अक्सर जो लड़ाइयाँ होती हैं वो पानी के ऊपर होती हैं, खेतों को पानी लगाने के ऊपर। सो, अगर आप प्रॉपरली अपने अपने जो खेत हैं उनको पानी नहीं प्रोवाइड कर रहे तो डेफिनेटली आपकी क्रॉप अच्छी नहीं होगी। अगर क्रॉप अच्छी नहीं होगी तो आपका लिविंग स्टैंडर्ड बेहतर नहीं होगा। अगर आपका लिविंग स्टैंडर्ड बेहतर नहीं होगा तो आपकी कम्युनिटी कैसे तरक्की करेगी। इलेक्ट्रिसिटी, ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट भी एक बहुत बड़ा मसला है। ट्रांसपोर्ट में ना सिर्फ ये कि आप वहाँ के रहने वालों की अपनी ट्रांसपोर्टेशन, बल्कि वो चीज़ जो ग्रो करते हैं उसको मार्केट तक पहुँचाने के लिए भी अगर ट्रांसपोर्टेशन अवेलेबल नहीं है तो वो चीज़ वहीं पड़ी पड़ी गल सड़ जाएगी और उसका फ़ायदे की बजाय नुकसान होगा। एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन ना होने की वजह से आप लोगों का बहुत ज़्यादा टाइम और पैसा जो है इस चीज़ के ऊपर खर्च होता है कि वो दूसरे इलाकों में जाकर अपने बच्चों को पढ़ाते हैं। कम्युनिकेशन, अगेन कम्युनिकेशन, अगर आपके पास वहाँ के रूरल एरियाज़ में रहने वालों के पास प्रॉपर कम्युनिकेशन नहीं है तो वो भी हर्डल है रूरल डेवलपमेंट में। हेल्थ, अगेन हमने पहले भी पिछले लेक्चर में भी इसके ऊपर बात की थी कि अक्सर रूरल एरियाज़ में हेल्थ फैसिलिटीज़ ना होने के बराबर हैं। लोगों को बहुत दूर दराज इलाकों का सफ़र करना पड़ता है अगर कभी कोई बीमार पड़ जाए। आम तौर पर तो ऐसा ही होता है कि लोग अपने ही एरियाज़ में मर जाते हैं और उनके पास कोई फैसिलिटी अवेलेबल नहीं होती, या क्वैक्स या ऐसे हकीम जो अनसर्टिफाइड होते हैं वो उनसे आ, उनसे इलाज करवाने पर मजबूर होते हैं। एम्प्लॉयमेंट, एम्प्लॉयमेंट की जो ये भी इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर ही आती है कि गांव के लोगों के पास वही जो एक दो एम्प्लॉयमेंट के ज़रिए हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल वो अपने खेतों को काश्त करते हैं या छोटी छोटी चीज़ें बनाकर बेचते हैं। अगर वहाँ पर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी क्रिएट की जाए तो तो लोग अपने ही इलाकों में रहते हुए ही अपनी डेवलपमेंट कर सकते हैं। इसके क्या फ़ायदे हैं? इसका एक तो फ़ायदा ये है कि लो, लोग गांव छोड़कर शहरों की तरफ नहीं आएंगे, जिससे शहरों में पॉपुलेशन में इजाफ़ा होता है। ऑन the other hand लोग अपने इलाकों में रहेंगे, अपने इलाके की तरक्की करेंगे और रिसोर्सेज ज़ाया होने से बच जाएंगे। स्टोरेज फैसिलिटी, स्टोरेज फैसिलिटी भी इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर ही आती है। बहुत सी ऐसी जगह हैं जहाँ पर लोगों लोगों को पता ही नहीं है कि जो चीज़ उन्होंने ग्रो की है, पैदा की है, वो कैसे स्टोर करें ताकि उस वक़्त वो उसको मार्केट में बेच सकें जब उसकी ज़रूरत हो। तो स्टोरेज फैसिलिटी भी ना होना, ये भी आ, जो प्रॉब्लम्स हैं डेवलपमेंट की राह में, उसके अंदर एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। इकोनॉमिक प्रॉब्लम, इकोनॉमिक प्रॉब्लम में unfavourable economic condition to adopt high cost technology, high cost of inputs, under privileged rural industries. हमारे यहाँ जो रूरल इंडस्ट्री है वो बहुत ज़्यादा अंडर प्रिविलेज्ड है। Leadership related problem, leadership related problems क्या होती हैं? Leadership among the hands of inactive and incompetent people, self interest of leaders, leader अपने इंटरेस्ट के लिए काम करते हैं, वो लोगों का इंटरेस्ट नहीं देखते, जो कि डेवलपमेंट की राह में एक बहुत बड़ी रुकावट है। बायस पॉलिटिकल विल, लोग अपनी मर्ज़ी के लिए, जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो अपनी मर्ज़ी के लिए डेवलपमेंट को इस्तेमाल करती हैं, वो नहीं चाहती कि उनके एरियाज़ जो हैं वो डेवलप हों ताकि उनकी अथॉरिटी ख़त्म हो जाए। एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम, एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम में जो पॉलिटिकल इंटरफेरेंस है वो बहुत ज़्यादा होती है। जब भी कोई इलाका तरक्की करने लगता है तो पॉलिटिकल इंटरफेरेंस की वजह से उसमें रुकावट पैदा होती है। Lack of motivation and interest, जो कि अगेन एक बहुत बड़ा एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम है कि एडमिनिस्ट्रेशन चाहती ही नहीं कि कोई वो इलाका तरक्की करे। Unwillingness to work in village, बहुत से लोग ऐसे हैं जो गांव में जाकर काम करना नहीं चाहते। बहुत से ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पर लोग डॉक्टर्स, इंजीनियर्स या कोई और भी जाके काम करना नहीं चाहता, जो कि तरक्की की राह में एक बहुत बड़ी रुकावट है। इम्प्रॉपर यूटिलाइजेशन ऑफ बजट, ऐसा होता है कि जब किसी एरिया को, रूरल एरिया को कोई बजट अलॉट किया जाता है तो हमने पहले भी बात की कि इनकॉम्पिटेंट लोग होते हैं जो कि बजट का गलत इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से उस इलाके की तरक्की में रुकावट आती है। No proper monitoring of programs and lack of their implementation. बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि जब बजट अलॉट किया जाता है उसकी प्रॉपर मॉनिटरिंग नहीं होती कि वो कहाँ खर्च किया जा रहा है, जिन जगहों पर खर्च किया जाना है वहाँ खर्च किया जा रहा है या नहीं खर्च किया जा रहा, तो उसकी प्रॉपर मॉनिटरिंग नहीं है, जिसकी वजह से वो इलाका तरक्की नहीं करता। तो ये थे आज की आज के लेक्चर में हमने पढ़ा कि वो कौन कौन सी प्रॉब्लम्स हैं जिसको फेस करते हुए जो इलाके हैं, वो जो रूरल एरियाज़ हैं वो तरक्की नहीं कर सकते। हमारा जो अगला लेक्चर भी है वो भी रूरल डेवलपमेंट के ऊपर है। उम्मीद करती हूँ आपके लेक्चर में आपको समझने में आपको कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल पेश नहीं आई होगी।